नमस्कार स्वागत है आपका मेरे यूट्यीब चैनल रीमेक एडीडுपाथ में आज मैं आपके सामने सेकेंड़ी एर हाईर सेकेंडरी स्कूल के न्यू कोड़् इस्ट्रक्शर के फॉरमीशन को लेके आपके सामने उपस्तित हुए New Code Structure of Secondary and Higher Secondary School बिहार बुर्द्वाराग राज के 11,261 स्कूलों के मैट्रिक और इंटर के 11 अंकों का नया Code निर्गत किया गया है उन्होंने एक नया Code Structure निर्गत किया है इसमें 11 अंक हैं 11 अंक है उन्होंने सारे के अपने अपने मतलब है इस वीडियो में हम उस Code Structure को जानेंगे उस Character के Structure Formation को जानेंगे तो आईए अपना वीडियो सुरू करते हैं और उस चीज़ को जानते हैं यदि आप इस वीडियो को पसंद करते हैं तो कि प्यार लाइक किजिएगा यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करेंगे आईए शुरू करते हैं बिहार विद्याले परिक्षा समयती ने वैसे सभी संस्था जो बिहार विद्याले परिक्षा समयती से संबंधित हैं वो ग्यारा अंको का नया कोड निर्गत किया है संबंधित विद्यालेों संस्थानों की अचाना स्थापित करने शुगम प्रबंधन तता परिक्षा व्यवस्था की मानकी करन सुनिशित करनी की दिशा में काफी सहायद सिक्ष्ष होगा नई विद्यालय कोट सहचना का उदाहरन देखते हैं, जो ग्यारा अंको में हैं, यह देखते हैं, एक, दू, इन, चार, आठ, छे, साथ, आठ, नो, दज, ग्यारा यारा अंको के स्ट्रक्चर, प्रथम एक अक्षर विद्यालय के अस्तर को इंगित करेगा, जहां इम होगा तो मैट्रिक का विद्यालय है, आई होगा तो इंटरमेडियेट अस्तर का विद्यालय है, जी होगा तो जॉइंट है, अर्थाद इंटर और मैट्रिक दूनों अस्त तरिये विद्याले हैं। दूरीतिये एक अक्षर विद्याले की प्रकृति को बताता है। बी होगा मतलब बॉयस का विद्याले है। जी होगा मतलब गल्स का विद्याले है। सी होगा मतलब कोई एजुकेशन है आर्थात बॉयज और गर्ल दोनों के लिए बिद्याले है प्रीतिये दो अक्षर अनुमंडल के लिए उधारन ये जे यानि अरे राज चतुर्थ दो अक्षर जिला है तुहे उधारन इसी यानि इस्टचंपार अंचम अंतिम पाँच अंग बिद्याले को क्रमवार आवंटित कोड होगा अंतिम पाँच अंग का प्रथम अंग ऐसे होगा जीरो होगा यानि सरकारी है तू एक सरकारी कल्यान विभाग है तू दो गैर सरकारी है तू कीन होगा वो अल्पसंच्यक विद्याले है तू होगा जे सी ए जे ए सी जीरो जीरो वन पूर पाइफ इस कोड के माध्यम से हम कहेंगे यह एक जीरो वन फूर फाइफ नंबर का जिला पुर्वी चंपारन के औरे राजन मंडल का ज्वाइंट यानि इंटर और मैट्रिक वो एजुकेशन का एक सरकारी विद्याले है यानि कहने का मतलब इस कोड के माध्यम से हम जिला अनुमंडल विद्याले की प्रकृति आधी को हम जान जाएंगे निवे स्ट्रक्चर को इस डाइग्राम के माध्यम से भी हम समझ सकते हैं जहां हर करेक्टर का अपना मतलब है और इसमें हर करेक्टर को अलग अलग तरीके से दिखाया गया है इसको हम बारिकी से इस तरह से देखके समझ भी सकते हैं